learingmantra के ऑनलाइन पाठशाला में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग अपने इस क्लास में आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक संविधान के विषय पर चर्चा करने चल रहे हैं और वह टॉपिक है फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकार। मूल अधिकार के अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे कि मूल अधिकार का अर्थ क्या है और उसकी विशेषता क्या है। ना अनेक बार आपने इस बात को पढ़ा होगा, अनेक बार आपके द्वारा इस बात का अध्ययन किया गया होगा कि संविधान की विशेषता क्या है, लेकिन आज हम लोग बात करते हैं कि मूल अधिकार की विशेषता क्या है। क्योंकि अगर फंडामेंटल राइट्स या संविधान के किसी भी प्रावधान को पढ़ना है तो आवश्यक है कि आप उसके समस्त बिंदुओं पर अपनी दृष्टि को डालें। उसी क्रम में सबसे पहले हम लोग बात करने चल रहे हैं फंडामेंटल राइट्स या मूल अधिकार की। ज़्यादा अनावश्यक अर्थों को इसमें सम्मिलित न करते हुए सीधी सीधी बात पर हम लोग आते हैं। हम लोग ये बात यहाँ करना अनुचित नहीं समझ रहे हैं कि हम आपको ये बतला दें कि मानवाधिकार क्या है, मानवाधिकार और मूलाधिकार में क्या अंतर है। हम आपको ये बात भी नहीं बता रहे हैं कि प्राकृतिक अधिकार क्या है और प्राकृतिक अधिकार और फंडामेंटल राइट्स में क्या अंतर है। क्यों? क्योंकि आप कम पढ़ करके ज़्यादा समझने का प्रयास करें, हमारे क्लास का ये उद्देश्य है। इसलिए अगर आपको एक बात मालूम है कि मूल अधिकार सटीक रूप में क्या है, तो आपको ये तो अपने आप ही मालूम होना चाहिए कि आ, ये अगर मूल अधिकार नहीं, ये अगर प्राकृतिक अधिकार है या ये अगर मानवाधिकार है या अगर ये कानूनी अधिकार है, तो क्या ये फंडामेंटल राइट्स होगा या नहीं होगा। फंडामेंटल राइट्स होने के लिए शर्त क्या है, इस बात को आपको समझना होगा कि फंडामेंटल राइट्स के अर्थ के मीनिंग के अंतर्गत आने का बेसिक तत्व क्या होता है, जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि यही फंडामेंटल राइट्स है। चलिए इसमें दो बातों को आप समझ रहे होंगे, एक है अधिकार और दूसरा है मूल। मूल माने क्या होता है, फंडा माने क्या होता है। फंडा माने होता है अत्यंत आवश्यक, ना जड़ के रूप में या नींव के रूप में, माने ऐसी परिस्थितियाँ जो व्यक्ति के लिए अत्यंत आवश्यक होगा उसे फंडा या मूल कहते हैं। लेकिन उन परिस्थितियों को अगर हम अधिकार के रूप में मान्यता दे दें, अगर वह अधिकार के रूप में सम्मिलित हो जाए तो उसको हम अधिकार और मूल अधिकार कह सकते हैं। मूल के बाद उसको हम अधिकार कह सकते हैं। अधिकार का तात्पर्य है कि व्यक्ति को दिया गया वह परिस्थिति, व्यक्ति की मांग को स्वीकार किया गया वह परिस्थिति जो कि राज्य के द्वारा बाध्यकारी और बाध्यकारी और दंडकारी घोषित किया गया हो, उसको हम मूल अधिकार कहते हैं ना। लेकिन हमारी यह बात सही नहीं है। क्यों? क्योंकि व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए वह परिस्थिति या वे अधिकार जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है, परंतु इसके साथ साथ यदि वे अधिकार भारतीय संविधान के, अगर वे अधिकार भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस के मध्य अंतर्विष्ट हैं तो उनको हम मूल अधिकार कहते हैं। आपने एक बेसिक पॉइंट समझा होगा कि किसी भी अधिकार के मूल अधिकार में तब्दील होने के लिए आवश्यक है कि वह संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस में अंतर्विष्ट हो। उदाहरण के रूप में संपत्ति का अधिकार जिसका उल्लेख अनुच्छेद इकतीस में था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको निकाल करके आर्टिकल 300 ए में सम्मिलित कर दिया गया और इसलिए अब संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं रह पाया, बल्कि वह कानूनी अधिकार बन गया। इसलिए हमें उम्मीद है कि आपको एकदम समझ में आ गया होगा कि मूल अधिकार केवल वही अधिकार होता है जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास हेतु आवश्यक तो है, बाकी सारे अधिकार भी इस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, चाहे प्राकृतिक अधिकार हो, चाहे मानवाधिकार हो, चाहे कानूनी अधिकार हो, सब व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं। लेकिन खाली व्यक्तित्व के विकास के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण और आवश्यक होने के कारण वे Fundamental Rights नहीं बन सकते। Fundamental Rights तभी होंगे जबकि वह संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस के मध्य अंतर्विष्ट होंगे, मान्यता प्राप्त होंगे, और जो इसके अंतर्गत नहीं होगा वह मूलाधिकार नहीं होगा। जैसे संपत्ति का अधिकार अपने प्रारंभिक काल में जब 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ तब तक तो यह मूल अधिकार था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में इसको निकाल दिया गया और अब यह अधिकार केवल और केवल एक कानूनी अधिकार रह गया, क्योंकि यह अनुच्छेद 12 से 35 तक नहीं रह गया, आर्टिकल इकतीस निरसित हो गया और अब यह अनुच्छेद तीन सौ ए में आ गया। इसलिए संपत्ति का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार है, एक आ यह कानूनी अधिकार भी है, परंतु यह किसी भी रूप में मूल अधिकार नहीं कहलाता। इसलिए मूल अधिकार को आपने स्पष्ट रूप में समझ लिया होगा। अब देखिए, हम लोग बात करते हैं कि मूल अधिकार के अर्थ के पश्चात मूल अधिकार की विशेषता क्या है। मूल अधिकार की पहली विशेषता है कि यह वह अधिकार है जो कि संविधान के द्वारा, यह संविधान के द्वारा प्रदत्त है। ना यह संविधान के द्वारा प्रदत्त है। आ, अपने प्रारंभिक काल में ही इसका उल्लेख हमारे मूल संविधान में ही था। जैसा कि आपको मालूम होगा कि भारत में मूलाधिकारों को अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया था, लेकिन अमेरिका के मूल संविधान में मूलाधिकारों का कोई उल्लेख नहीं था। एक से लेकर दस संवैधानिक संशोधन सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में किया गया और इस संवैधानिक संशोधन के द्वारा वहाँ पर मूलाधिकारों को सम्मिलित किया गया, इसलिए उसको बिल ऑफ राइट्स के नाम से जाना जाता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलाधिकारों की पहली विशेषता है कि यह मूल संविधान का ही भाग था, ना इसको बाद में नहीं जोड़ा गया, बल्कि भारतीय संविधान का निर्माता इस बात से वाकिफ था और इस बात के लिए चिंतित भी था कि एक ऐसे संविधान का निर्माण किया जाए जिसमें नागरिक अधिकारों को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाए। इसी बात को ध्यान में रख करके Fundamental Rights को संविधान के का महत्वपूर्ण भाग बनाया गया और भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस के मध्य में इसको सम्मिलित कर दिया गया। दूसरा है कि मूल अधिकार विस्तृत आम विस्तृत रूप में अंकित किया गया।
विस्तृत रूप में Fundamental Rights को विस्तृत रूप में अंकित किया गया है। ना यह आर्टिकल में तो है ही है, आर्टिकल के अलावा सब आर्टिकल भी इसमें पाए जाते हैं और सब आर्टिकल्स के भी कई कई अपवादों का भी इसमें उल्लेख किया गया है। जबकि अमेरिकन संविधान का अगर अवलोकन किया जाए तो अमेरिकन संविधान में अत्यंत ब्रीफ स्थिति में बिल ऑफ राइट्स को सम्मिलित किया गया है। हमारे संविधान की उल्लिखित मूलाधिकार की यह विशेषता है कि इसको विस्तृत रूप में बनाया गया। अगर आर्टिकल पंद्रह लिखा तो एक, दो, तीन, चार, पाँच ना उसके खंड बतलाए गए और उन खंडों के अंतर्गत अपवाद भी बतलाया गया और अपवाद के बाद अगर वर्तमान संदर्भ में उसका मूल्यांकन करें तो न्यायपालिका के द्वारा अपने निर्णय के अंतर्गत या और भी अधिक उसकी विस्तृत और विकसित व्याख्या कर दी गई है। अब तीसरी महत्वपूर्ण विशेषता है Fundamental Rights की कि Fundamental Rights निरपेक्ष अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अंतर्गत जिन मूलाधिकारों का उल्लेख किया गया वे मूलाधिकार निरपेक्ष नहीं हैं, बल्कि उनके ऊपर तर्कसंगत आधार पर प्रतिबंध लगाया गया है। आपको यहाँ पर यह भी अंतर समझ लेना है कि अमेरिका से जब हमने मूलाधिकारों को ग्रहण किया तो वहाँ पर Fundamental Rights निरपेक्ष है और वहाँ पर मूलाधिकार में संशोधन करने का अधिकार पार्लियामेंट को है। भारत में भी संशोधन करने का अधिकार पार्लियामेंट को है और निरपेक्ष अधिकार की, निरपेक्ष अधिकार की बात यहाँ पर किया गया। आ तो भारतीय संविधान के निर्माताओं ने कहा कि Fundamental Rights निरपेक्ष अधिकार नहीं होगा, आ क्योंकि इसके ऊपर देश काल परिस्थिति के आधार पर, देश काल परिस्थितियों के आधार पर इसमें संशोधन और परिवर्तन किया जा सकता है। देश काल परिस्थिति के आधार पर सार्वजनिक व्यवस्था, न्यायिक निर्णय के आधार पर तथा देश की एकता अखंडता को ध्यान में रखकर अनुसूचित जात जनजात के हितों के आधार पर इस पर प्रतिबंध लगाया गया है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि मूल अधिकार की एक अन्य विशेषता है कि आपातकालीन स्थिति में, आपातकालीन स्थिति में ये इसको निलंबित किया जा सकता है।
आबंदी, प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा पांच प्रकार के रीट्स को जारी करके मूलाधिकारों की रक्षा की जाती है। इसलिए मूलाधिकारों के रक्षा का जिम्मा सरकार के ऊपर नहीं बल्कि संविधान के द्वारा न्यायपालिका को अपने मूल संविधान में ही वर्णित कर दिया गया। तो देखिए, हम लोगों के क्लास का ये यहाँ पर बात थी जिसमें हम लोगों ने आज चर्चा किया कि मूल अधिकार का अर्थ क्या है और मूलाधिकार की विशेषता क्या है। टीजीटी, पीजीटी, यूसी नेट जेआरएफ तथा आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के लिए हमारा नया बैच 16 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। 15 अगस्त तक इसमें आपको एडमिशन ले लेना है। एडमिशन लेने के लिए दिए गए नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारे इस नए बैच में आप वही फीस होगी जो कि पहले बैच में था, इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है ना। अब हमारा जो पुराना बैच चल रहा है, जो फर्स्ट बैच था, उसमें एडमिशन न लें। नया बैच हम लोग 16 अगस्त से स्टार्ट कर रहे हैं, इसलिए नए बैच में एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट है। 15 अगस्त तक आप एडमिशन करा लें, 16 अगस्त से आपको वीडियो और क्लासेस मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए, ये तो महत्वपूर्ण सूचना आपको देनी थी। क्लास में हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।